नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्य। 26 जनवरी को किसान टै्रक्टर रैली में उपद्रव को लेकर दिल्ली पुलिस प्रशासन पूरी तरह से सख्त दिखाई दे रहा है। दिल्ली पुलिस द्वारा अभी तक कई उपद्रवियों पर मुकदमे दर्ज किए जा चुके हैं। वहीं अन्य की पहचान कर उन्हें हिरासत में लेने और उनके खिलाफ केस दर्ज करने का अभियान जारी है। यहां तक कि दिल्ली में सुरक्षा पूरी तरह से चाक चौबंद कर दी गई है। मंगलवार को ट्रैक्टर रैली में हुई हिंसा के बाद बुधवार सुबह से देर रात तक पुलिस एक्शन में दिखी। बागपत जिले के बड़ौत में 40 दिन से धरने पर बैठे किसानों को पुलिस ने आधी रात को हटा दिया। वहीं पुलिस चप्पे चप्पे पर अपनी नजर बनाए हुए है। इस बीच गाजियाबाद जिले के एडीएम ने धरना स्थल का दौरा किया है और उन्होंने कहा है कि धरना स्थल को एक से डेढ़ दिन के भीतर खाली कराया जा सकता है। उनके इस बयान के बाद किसानों पर पुलिसिया कार्रवाई की आशंका बढ़ गई है। गाजीपुर बार्डर पर बुधवार रात आठ बजे बिजली भी काट दी गई, जिससे किसानों में गुस्सा भी दिख रहा है। यहाँ यह भी बता दें कि 26 जनवरी को दिल्ली में किसानों की ट्रैक्टर रैली में हिंसा को लेकर भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत के खिलाफ मुकदमे दर्ज हो चुके हैं, लेकिन उनके तेवर नहीं बदले हैं। टिकैत ने अब सरकार को धमकी भरे लहजे में चेतावनी भी दे दी है। वह बिजली काटने को लेकर नाराज दिख रहे हैं। टिकैत ने कहा कि सरकार दहशत फैलाने का काम कर रही है, इस तरह की कोई भी हरकत पुलिस प्रशासन न करे। अगर इस तरह की हरकत करेगा तो सारे बॉर्डर वही हैं। ये सरकार पूरी तरह ध्यान रख ले, इस तरह की कोई भी हरकत वहां होगी तो पूरी जिम्मेदारी सरकारों की होगी। खबर तो लाठीचार्ज होने और आंदोलन की कमान संभाल रहे ब्रजपाल सिंह की गिरफ्तारी की भी आई। हालांकि इन दोनों बातों की अभी पुष्टि नहीं हो सकी है। उधर यह भी बताया जा रहा है कि पुलिस की कार्रवाई के बाद बड़ौत के किसान आगे की स्ट्रेटेजी बनाने के लिए आज पंचायत करेंगे। गौरतलब है कि किसानों की ट्रैक्टर रैली में हुए बवाल में सबसे ज्यादा चर्चा लाल किले की घटना की हो रही है। रैली में शामिल प्रदर्शनकारी पुलिस का दिया रूट फॉलो न कर लाल किले पर पहुंच गए थे। वहां उन्होंने जमकर उत्पात मचाया और किले की प्राचीर पर धार्मिक झंडा लगा दिया। हालांकि पुलिस ने डेढ़ घंटे में प्रदर्शनकारियों को लाल किला परिसर से बाहर निकाल दिया था, लेकिन भारी सुरक्षा बलों की तैनाती अब भी बनी हुई है। बताते चले कि गाजीपुर बार्डर पर बैठे किसानों के धरना स्थल की प्रशासन ने बिजली काट दी है, जिसके चलते वहां पचास हजार से ज्यादा की संख्या में बैठे किसानों को अंधेरे का सामना करना पड़ रहा है। बिजली जाने के बाद अचानक वहां अफरा तफरी मच गई और धरना स्थल पर बैठे किसानों ने सोने की जगह रात भर जागने का फैसला कर लिया है।
वहीं दिल्ली में किसानों के बवाल के बाद लाल किले को बंद कर दिया गया है। बताया तो यह भी जा रहा है कि लाल किला 31 जनवरी तक आगंतुकों के लिए बंद रहेगा। हालांकि जारी आदेश में इसके पीछे के कारण का उल्लेख नहीं है, लेकिन इसमें 6 जनवरी और 18 जनवरी के पुराने आदेशों का उल्लेख किया गया है, जिसके तहत प्रतिष्ठित स्मारक को बर्ड फ्लू अलर्ट के कारण 19 जनवरी से 22 जनवरी तक बंद कर दिया गया था। लाल किला गणतंत्र दिवस समारोह के चलते 22 जनवरी से 26 जनवरी तक बंद था। बताया तो यह भी जा रहा है कि 26 जनवरी को लाल किला परिसर में भड़की हिंसा के बाद एएसआई ने नुकसान का जायजा लेने के लिए गेट बंद रखने का फैसला लिया है। इससे पहले बुधवार को संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री प्रहलाद पटेल ने घटनास्थल का दौरा कर एएसआई से घटना की रिपोर्ट मांगी थी। दिल्ली पुलिस ने आरोप लगाया कि मंगलवार को ट्रैक्टर परेड के दौरान किसान नेताओं ने भड़काऊ भाषण दिए और हिंसा में भी शामिल रहे। दिल्ली पुलिस का कहना है कि किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा। गौरतलब है कि इन घटनाओं में दिल्ली पुलिस के तीन सौ चौरानवे कर्मी घायल हुए हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.